आज हम लोग बनाने जा रहे हैं खारी और इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक बर्तन और बर्तन में मैंने डाल लिया है दो चम्मच मलाई। दोस्तों, ये मलाई फ्रिज में रखी हुई थी तो इसीलिए ये कड़ी है, उसमें एक चम्मच मैदा डाला और इन दोनों को बहुत ही अच्छे से फेंट रहे हैं। इसको अपने आप हाथों से फेंट सकते हैं या फिर अगर आपके पास विस्कर है तो आप उससे भी फेंट सकते हैं। बट ये बहुत अच्छे से आपको फेंटना है और जब आप दो चार मिनट इसको फेंट लेंगे तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। दोस्तों, मलाई की जगह आप बटर या फिर डालडा का भी यूज़ कर सकते हैं। बट इसमें आपको रिफाइंड ऑयल का नहीं यूज़ करना है, ये इसमें घी आपका मोल्टन फॉर्म में नहीं होना चाहिए। देसी घी या फिर बटर, इन सारी चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमारा ये बिल्कुल रेडी है। इसको फेंट के कुछ इस तरीके का इसका टेक्सचर आ जाएगा। इसको मैंने दूसरे प्लेट में निकाल लिया। अब मैंने लिया है एक कटोरी मैदा, उसमें ऐड किया नमक और ये है रोस्टेड जीरा, जिसको कि मैंने पहले ही रोस्ट कर लिया था। अब हम इसमें थोड़ा डाला रिफाइंड, जिससे कि हम इसको मोयन करेंगे और अब हम इसका डो बना लेंगे। डो बनाने के लिए दोस्तों थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको डो बनाएँ और साथ ही पानी डालने के भी पहले हम चेक कर लेंगे कि मोयन हमारा सफिशिएंट है और उसके लिए मैदे को मुट्ठी से बांधा और हम नेक्स्ट इसमें ऐड करेंगे नींबू का जूस, जो कि आधा नींबू मैं यूज़ कर रही हूँ। इसके बीज को मैंने पहले ही हटा लिया और इसका, इसको स्क्वीज़ कर लिया इसमें। नींबू का जूस डालने से हमारी खारी बिल्कुल फूली फूली सी बनेगी, इसमें लेयर्स भी अच्छे आ जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको, इसका डो बनाएं।
और अब हमारा डो बिल्कुल रेडी है। डो जो बनाना है, ये हमें जो पूड़ी का डो बनाते हैं, उसे थोड़ा टाइट बनाना है। इस डो को मैंने छः पार्ट में कर लिया। छः लोई बनाई और फिर हम इनकी, इनको रोटी जैसा बेलेंगे तो उसके लिए मैंने मैदा से डस्ट करते हुए इनको बेल लिया। दोस्तों, जीरा इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको जीरा नहीं पसंद है तो आप इसमें नहीं भी डाल सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। तो बिल्कुल पतली रोटी के शेप में इसको बेल ले। आप देख सकते हैं इतना ट्रांसपेरेंट है कि मेरा हाथ नीचे दिख रहा है। तो फिर से मैदे से इसे डस्ट किया और नेक्स्ट लोई ली, उसको भी मैंने कुछ इसी तरीके से बेल लिया रोटी के शेप का। याद रखें कि जितना मैंने मुझे छः रोटियाँ बनानी हैं और ये सभी इक्वल साइज़ की, सिमिलर साइज़ की बननी चाहिए। और इस तरीके से सारी रोटियाँ मैंने बेल ली। मैंने छः रोटियाँ बनाई हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद ये जो क्रीमी टेक्सचर तैयार किया है उसको रोटी के ऊपर लगाएँ। इसको बहुत ही अच्छे से अपने हाथों से स्प्रेड करें। जैसे ब्रेड के ऊपर हम बटर स्प्रेड करते हैं, उसी तरीके से इसको बहुत ही अच्छे से पूरे रोटी पे फैला लें। इसको आप चम्मच से भी स्प्रेड कर सकते हैं। अब लिया दूसरी रोटी को और उसको उसके ऊपर रख दिया। दूसरी रोटी के भी ऊपर हमें कुछ इसी तरीके से इस क्रीमी टेक्सचर को स्प्रेड करना है। बहुत ही अच्छे से इसे फैला के अपने हाथों से चारों तरफ फैलाते हुए लगाएं, कोई भी जगह छूटने ना पाए। फिर तीसरी रोटी को भी मैंने इसके ऊपर रखा। सिमिलरली हम इसके ऊपर भी वही काम करेंगे और क्रीम को फैला लिया। चौथी रोटी भी इसके ऊपर रखा। इसी तरीके से हम सभी रोटियों के बीच में इन क्रीम को लगाते हुए और फाइनली जब आप लास्ट रोटी को इसके ऊपर रखें तो उसके ऊपर भी क्रीम को अच्छे से स्प्रेड कर दें। लास्ट रोटी के के ऊपर भी स्प्रेड करने के बाद आप कुछ इस तरीके से इसे फोल्ड करें। दोस्तों, फोल्ड इस तरीके से करना बहुत ज़रूरी है, तभी आपके खारी में एक अच्छी लेयर आएगी। पहले साइड से किया, दूसरे साइड से किया, फिर आपके जो दो साइड बचे हैं उनको भी अच्छे से फोल्ड कर, इसी तरीके से फोल्ड करें और क्रीम को लगाते हुए आप इसे फोल्ड करके कुछ इस तरीके से रेक्टेंगुलर शेप दे दें। क्रीम से इसे बिल्कुल लॉक कर दें। दोस्तों, ये सारा काम आपको बहुत ही हल्के हाथों से करना है, इसे बहुत ही तेज दबाए ना, अदरवाइज़ जो आपकी लेयर्स हैं वो आपस में चिपक जाएंगी। तो रेक्टेंगुलर मैंने शेप दे दिया है और फिर मैंने इसे एक प्लेट में रखा। उसके बाद आपको इसको ढक के 20 मिनट के लिए फ्रीज़र में डाल देना है। इधर साइड में हम इसको बेक करने के लिए कढ़ाई तैयार कर रहे हैं। तो इस कढ़ाई में मैंने नमक डाला, नमक में फिर स्टैंड लगाया और इसको मीडियम फ्लेम पे हम 10 मिनट्स के लिए प्री हीट कर लेंगे। दोस्तों 20 मिनट बाद जब हमारा डो पूरी तरीके से सॉलिड हो चुका है तो उसे मैंने निकाला। आपको इसको फ्रिज में रखना बिल्कुल कंपलसरी स्टेप है, अदरवाइज़ इसमें इतना घी घी लगा होता है कि वो क्रीम इतना लगा होता है कि वो आपको बेलने में बहुत प्रॉब्लम होती। तो आप इसको फ्रिज में रखने के बाद जब निकालें तो कुछ इस तरीके से इसे मैदे से डस्ट कर लें।
और उसको अब हम फिर से उसको डस्ट करके और इसको हम बेलेंगे, बट ध्यान रखें कि इसका शेप जो है वो हम चौकोर ही रखें और इसे बिल्कुल हल्के हाथों से बेलें। साथ ही अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। आपने देखा है किस तरीके से मैंने इसे बेला और इसकी थिकनेस का भी ज़रूर ध्यान रखें, ये बहुत पतला या मोटा नहीं होना चाहिए। और अब हम इसके किनारों को चाकू की हेल्प से शेप दे देंगे, क्योंकि ये हमें रेक्टेंगुलर पीस चाहिए तो एक चौकोर चौकोर टुकड़े में हमें इसे काटना है, तो इसलिए हमें इसको किनारे को निकालना ज़रूरी है। और ये जो किनारे सब निकाल रहे हैं वो आप वेस्ट ना करें, उसे भी आप बेक कर लें। चारों तरफ से मैंने इन्हें नाइफ़ की हेल्प से स्ट्रेट कर लिया। और उसके बाद इनको कुछ इस तरीके से काट लें। आपको जिस भी शेप का ये चाहिए तो उस शेप का आप इसे काट सकते हैं, बट जो आप बेकरी में खारी लेते हैं वो कुछ इस शेप का होता है, इसीलिए मैं इन्हें इन शेप में ही काट रही हूँ। जो हमारा बेक टिन होगा उसे हम ग्रीस कर लेंगे। मैंने इन्हें रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर लिया और फिर जो पीसेस मैंने काट के रखे हैं उनको इस प्लेट में लगा दिया। अब मैं इनको, जब हमारी कढ़ाई बिल्कुल रेडी है बेक करने के लिए तो उसमें रख दिया। इस प्लेट को बहुत ही सावधानी से रखें, कढ़ाई आपकी बिल्कुल गर्म है।
और इसको ढक दें। दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली 20 मिनट्स बाद आप इसे खोलें और चिमटे की हेल्प से आप इसे पलट दें। आप देखेंगे इसका कलर एक साइड ब्राउन होना शुरू हो गया है, गोल्डन ब्राउन टाइप का आपका ये हो गया है, तो आप इसे पलट दें। हर एक पीस को पलटना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये अब आपकी दूसरे साइड से सिकेगी। और फिर से इसे ढक दें। दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली 20 टू 30 मिनट बाद, ये मैंने 30 मिनट बाद खोला तो कुछ इस तरीके से मुझे मिला। ये बिल्कुल बेक हो चुका है। अब आपकी डिश बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं ये किस तरीके से ब्राउन हो गया है, गोल्डन ब्राउन। और अब आप इसे चाय के साथ शाम को इवनिंग स्नैक्स की तरह यूज़ करें। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, प्लस ये बहुत ही हेल्दी डिश है बिकॉज़ इसमें आपने देखा कि कित-, कोई ऑयल यूज़ नहीं हुआ, बहुत ही minimum quantity of oil use हुआ। तो और आप इसकी क्रिस्पीनेस को देख ही सकते हैं। खारी को बनाना काफ़ी इजी है, बट इसको आप सही तरीके से बनाएं। हर एक पीस बिल्कुल सेक के गोल्डन ब्राउन हो गई है, तो ये बिल्कुल मज़ेदार नाश्ता आपका रेडी है। ये आप इस तरीके से इसको सर्व कर सकते हैं। आप चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ, आपके घर, घर पे कोई भी गेस्ट आए तो आप इसे तुरंत बना के उसको खिला सकते हैं। और मैं इसे तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ कि इसके अंदर ये कितना।